ठीक है बच्चों, अब आ जाओ example number three. Example three, example three में क्या बोल रहा है कि for all n is greater than equals to one, prove that, prove that one upon, ये वन पॉइंट टू नहीं है, one into two plus one upon two into three plus one upon three into four and so on plus one upon n into n plus one, this is equals to n upon n plus one. ठीक है, n is greater than equals to one के लिए हमें क्या प्रूफ करना है कि दिस इज ऑलवेज ट्रू। तो फिर से वही बात, सॉल्यूशन पे आते हैं। ये क्वेश्चन जो हमारा NCERT से है, जैसे मैंने बोला है कि टैगिंग कर दूंगा मैं क्वेश्चन पे, ठीक है। चलो मैं एक बार जो बार बार रिपीट करता हूँ फिर से बता देता हूँ कि सबसे पहले क्या है, पीएन लिख लेना है। सबसे पहले इक्वालिटी वाला क्वेश्चन है, तो इक्वालिटी वाले क्वेश्चन का सेम कंसेप्ट होगा। क्या कंसेप्ट होगा, पी वन चेक कर लिया, पीके के लिए ट्रू मान लिया, पीके प्लस वन लिख दिया, उसके बाद पीके प्लस वन का लेफ्ट हैंड साइड उठा लिया, ठीक है। पीके प्लस वन के लेफ्ट हैंड साइड में कितने टर्म्स होंगे, के प्लस वन टर्म्स होंगे। तो फर्स्ट टर्म से लेके जो के टर्म्स है उसका वैल्यू कहां से उठा के डाल दिया, पीके का राइट हैंड साइड वाला टर्म डाल दिया। उसके बाद उसको कैलकुलेट करेंगे तो क्या मिल जाएगा, पीके प्लस वन का राइट हैंड साइड। तो बस हो गया। Hence by principle of mathematical induction P N is true for all natural number. यही सेम लॉजिक है। तो पी एन क्या हमारे पास, सबसे पहले पी एन लिखेंगे, क्या होगा, वन अपॉन वन। अच्छा एक बात तुम लोग जानते हो कि नहीं कि जैसे इतना हम लोग जैसे वन पॉइंट टू लिखना होता है ना, तो जनरली क्या होता है, पॉइंट को ऐसे लिखते हैं, बट इतना बुक में भी नहीं ध्यान देते हैं, बट पॉइंट जो होता है ना ऐसे लिखा जाता है, और वन इंटू टू लिखा जाता है तो वन और टू के बीच में ऐसे पॉइंट क्या होता है ऊपर होता है, बट हम लोग इतना ध्यान नहीं देते हैं, इवन बुक में भी नहीं ध्यान देते, ठीक है। तो ये पॉइंट डेसिमल का एक्चुअल में जो करेक्ट पोजीशन होता है वो बिल्कुल नीचे, और जो मल्टीप्लीकेशन का क्या होता है बिल्कुल बीच में। तो ये लिखा है वन पॉइंट टू प्लस क्या लिखा है one upon two point three, one upon three point four, sorry point बोल रहा हूं, थ्री इंटू फोर, और ये क्या है one upon n into n plus one is equals to n upon n plus one. फिर से एक बात, ये क्या लिखा हुआ है, ये सीरीज लिखा हुआ है। इस सीरीज का क्या मतलब है कि अगर तुम फर्स्ट टर्म लो, ये पहला टर्म है ना, फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है, ये एनथ टर्म है। तो फर्स्ट टर्म में क्या लिखा है, फर्स्ट टर्म का वैल्यू क्या है, वन अपॉन टू। तो यहाँ पे अगर तुमने एन का वैल्यू वन डाला ना, तो देख लो one upon one plus one is one upon two. अगर तुम पहले दो टर्म का सम करते हो, पहले ना तुम दो टर्म्स का सम करते हो, चलो मैं करके दिखाता हूँ। पहले तुम दो टर्म्स का सम करते हो बच्चे, तो पहले दो टर्म का सम करेंगे तो क्या होगा, one upon one into two plus one upon two into three. पहले दो टर्म का सम करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, one upon two plus one upon six. तो एलसीएम लेंगे तो क्या होगा सिक्स, तो three plus one upon six, तो क्या हो जाएगा फोर अपॉन सिक्स, तो क्या हो जाएगा टू बाई थ्री। तो पहले दो टर्म का सम हमें क्या मिला, टू बाई थ्री। अब तुम क्या करो, फर्स्ट टू टर्म का सम लिया तो राइट हैंड साइड में एन का वैल्यू टू डाल दो, तो क्या है right hand side n upon n plus one, तो एन का वैल्यू टू डालो तो two upon two plus one, ये आ गया टू बाई थ्री। समझ रहे हो लॉजिक। पहले तीन टर्म का सम लो और यहाँ पे एन का वैल्यू थ्री डाल दो, इक्वल आ जाएगा। पहले फोर टर्म्स का सम लो, ठीक है, और यहाँ पे एन का वैल्यू फोर डालो, इक्वल आ जाएगा, ठीक है। अब कोई बच्चा बोलेगा कि यहाँ पे तो तीन ही टर्म्स लिखा है, ठीक है, तो फोर्थ टर्म क्या होगा, तो फोर्थ टर्म के लिए क्या करोगे, ये तो जनरल टर्म लिखा है ना, तो इसमें एन का वैल्यू फोर डाल दो। उससे भी पहले देखो, ये जनरल टर्म में अगर तुमने <clears throat> ये जनरल जो टर्म है ना, इसमें अगर तुमने एन का वैल्यू वन डाला, देखो फर्स्ट टर्म आ जाएगा, डाल के देख लो एन का वैल्यू। फिर अगर इसमें तुमने एन का वैल्यू टू डाला तो सेकंड टर्म आ जाएगा। फिर इसमें अगर तुमने एन का वैल्यू थ्री डाला थर्ड टर्म आ जाएगा। अगर तुम्हें यहाँ पे फोर्थ टर्म लिखना है तो एन का वैल्यू फोर डालो, फोर्थ टर्म आ जाएगा। चारों टर्म्स को ऐड कर दो और यहाँ पे एन का वैल्यू फोर डालो, इक्वल आ जाएगा। तो सबसे पहले ये समझना है ये एक्चुअल में क्या लिखा हुआ है, ठीक है, ये हमने लिख लिया। उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, हमारा स्टेप नंबर वन, स्टेप नंबर वन में क्या करते हैं, पी ऑफ वन। तो पी ऑफ वन के लिए क्या करेंगे, पी ऑफ वन के लिए पहला टर्म तो one upon one into two, और यहाँ पे क्या डालेंगे एन की जगह वन, तो क्या होगा one upon one plus one, तो यहाँ पे क्या है which is true, which is true implies क्या हमें मिला, P of one is true. P of one क्या मिल गया हमें, ट्रू मिल गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, step number two, step number two में क्या करते हैं, फिर वही बात, let us assume that P of n is true for n is equals to k also, that is pk is true, हमने अज्यूम कर लिया क्या कि ये जो हमारा पी एन है ये n is equals to k के लिए ट्रू है, मींस पी के के लिए ट्रू है। तो पी ऑफ के क्या होगा? कुछ नहीं, पी एन में जहां जहां एन दिख रहा है वहां वहां के डाल दो। तो पी के क्या होगा? वन इंटू टू अपॉन ये one upon two into three plus one upon three into four plus one upon k into k plus one is equals to k upon k plus one. इसको हम क्या बोलते हैं? इंडक्शन एजम्पशन। इसको हमने फर्स्ट इक्वेशन। तुम्हें समझ में आ रहा होगा, सेम लॉजिक है, एक ही काम कर रहे हैं, बट क्वेश्चन हमारा डिफरेंट है, काम तो एक ही कर रहे हैं, ठीक है। अब फिर आ जाएंगे स्टेप नंबर थ्री में। स्टेप नंबर थ्री में क्या बोलेंगे? वही चीज, now we have to prove that, now we have to prove that P N is true for n is equals to k plus 1 also, that is pk plus 1 is true. ये हमें प्रूव करना है। अब हमें क्या प्रूव करना है कि pk plus 1 भी हमारा ट्रू है। तो उसके लिए क्या करेंगे, सेम लॉजिक है। पहले क्या करेंगे, pk plus 1 लिख लेंगे। पहले हम क्या करेंगे, pk plus 1, pk plus 1 लिखेंगे। pk plus 1 कैसे लिखते हैं? पहले तो pk जो है उसके पहले के टर्म, मतलब लेफ्ट हैंड साइड को लिख लो। तो pk का लेफ्ट हैंड साइड क्या है हमारे पास, one upon one into two plus one upon two into three plus one upon three into four plus one upon k into k plus one. ये अभी मैंने कितने टर्म्स लिखे, अभी मैंने के टर्म्स लिखे। अब क्या करेंगे, ये जो केथ टर्म है ना, इसमें के की जगह के प्लस वन डाल दो, तो के प्लस वन टर्म आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा, वन अपॉन, यहां पे मैंने के की जगह के प्लस वन डालेंगे तो ये तो हो गया के प्लस वन, इस के की जगह के प्लस वन डालेंगे क्या हो जाएगा, के प्लस टू। अब ये पी के प्लस वन का लेफ्ट हैंड साइड आ गया। इस लेफ्ट हैंड साइड में कितने टर्म्स है, लेफ्ट हैंड साइड में के प्लस वन टर्म्स है। राइट हैंड साइड में क्या होगा, पी के में जहां जहां के है वहां वहां के प्लस वन डाल दो, तो पी के प्लस वन का राइट हैंड साइड टर्म आ जाएगा। तो पी के में क्या हमारे पास, पी के क्या हमारे का राइट हैंड साइड क्या है, के अपॉन के प्लस वन, तो के की जगह के प्लस वन डालेंगे तो के plus one upon के प्लस वन प्लस वन। ये हमें प्रूफ करना है, ये किसके इक्वल हो गया, के plus one upon के प्लस टू के।
ये अभी मैंने लिखा पी के प्लस वन, अब इसको हमें प्रूफ करना है, यहां पे लिख लो टू प्रूफ। अब हमने लिया left hand side of P K plus one, P K plus one का हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया। पी के प्लस वन का लेफ्ट हैंड साइड क्या है, one upon one into two plus one upon two into three plus one upon three into four plus one upon K into K plus one plus one upon K plus one into K plus two. ये पी के प्लस वन का लेफ्ट हैंड साइड लिया। यहां से यहां तक सेम लॉजिक चल रहा है अभी तक। यहां से यहां तक क्या करेंगे, ये तो पी के का, ये पी के का एल एच एस है, तो इसको हम किसके इक्वल लिख सकते हैं, पी के के आर एच एस के इक्वल लिख सकते हैं। और पी के का आर एच एस क्या है, के अपॉन के प्लस वन। और ये क्या हमारे पास यहां पे लिखा, के plus one upon K plus two. कहां से आ गया, फ्रॉम इक्वेशन वन। ठीक है, अब बच्चों क्या करेंगे, अब कुछ बच्चे पता है क्या करने लगते हैं, एलसीएम लेने लगेंगे तुरंत में। ठीक है, ऐसे नहीं करना है। पूरे मैथमेटिक्स में क्या बा, किस बात को ध्यान में रखोगे कि जब भी कॉमन दिखे ना तो कॉमन ले लो, एलसीएम लोगे गलत कुछ नहीं होगा, बट कहीं भी कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाएगा ना तो पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो उसके लिए तुम्हें क्या करना है कि यहां हमें साफ साफ दिख रहा है कि डिनोमिनेटर में के प्लस वन कॉमन है, तो वन अपॉन के प्लस वन हमने कॉमन ले लिया। तो फर्स्ट टर्म में क्या बचा, सिर्फ के, सेकेंड टर्म में क्या बचा, वन अपॉन के प्लस टू। अब कैलकुलेशन आसान हो गया, इसको लिख लिया वन अपॉन के प्लस वन, और ये क्या हो गया, के इंटू के plus two plus one upon K plus two, ऐसे हो गया ना। ये किसके इक्वल हो गया, वन अपॉन के प्लस वन, और ये इसको करोगे तो क्या होगा, के स्क्वायर मल्टीप्लाई करोगे तो plus two K plus one upon K plus two. अब ये तुम्हें समझ में आ रहा है, के स्क्वायर प्लस टू के प्लस वन, ये के प्लस वन का होल स्क्वायर है, इसको तुम क्या लिखोगे, के प्लस वन का होल स्क्वायर, डिनोमिनेटर में क्या है के प्लस वन, और ये क्या हमारे पास के प्लस टू। तो एक स्क्वायर है, ऊपर एक कैंसिल हो जाएगा, तो क्या मिलेगा हमें, के प्लस वन अपॉन के प्लस टू। देख लो ये क्या हमारा right hand side of P K plus one, ये पी के प्लस वन का राइट हैंड साइड है। समझ रहे हो बात को, क्या हुआ, सेम लॉजिक चल रहा है ना अभी तक। ये हमें क्या मिल गया, पी के प्लस वन का राइट हैंड साइड। तो यहां पे हमें क्या पता चला, this implies that P of K plus one is true.
तो ये क्या इंप्लाई हुआ कि पी के इज ट्रू, ये अगर पी के ट्रू है तो ये क्या इंप्लाई कर रहा है कि P K plus one is true, ठीक है। यहां पे क्या लिखेंगे, hence by principle of mathematical induction P N is true for all n belongs to natural number. अब हमारा हेंस प्रूफ हो गया, ठीक है बच्चों। मेरी बात आ रही है समझ में, क्या बोला मैंने, सेम लॉजिक, ठीक है, एग्जैक्टली कुछ भी चेंज नहीं है। इक्वालिटी वाले में बिल्कुल सेम लॉजिक है, इनइक्वालिटी वाले में क्या होगा कि किसी क्वेश्चन में थोड़ा डिफरेंट चीज लगेगा, किसी क्वेश्चन में थोड़ा डिफरेंट चीज लगेगा। इक्वली इनइक्वालिटी में, इक्वालिटी में तो सेम लॉजिक है बट क्वेश्चन अलग अलग है, लॉजिक तो बिल्कुल सेम है। एक क्वेश्चन में अगर बता दूं ना तुम्हें तो सारे क्वेश्चन तुम कर सकते हो, ठीक है। बट फिर भी मैंने क्या बोला है कि NCERT के मैं एक एक क्वेश्चन, चाहे वो थ्योरी के बीच का क्वेश्चन हो, चाहे वो एग्जाम्पल का क्वेश्चन हो, चाहे वो एक्सरसाइज का क्वेश्चन हो, एक एक क्वेश्चन वन बाय वन सारे क्वेश्चन मैं सॉल्व करूंगा, ठीक है। अब अगर किसी बच्चे को लगता है ना कि नहीं ये तो क्वेश्चन मुझसे हो जाएगा, अब मुझे क्वेश्चन नंबर फोर में प्रॉब्लम है, तो जंप कर जाओ। अब तो सिस्टमेटिक वे से चल रहे हैं ना हम लोग, अभी तो सिस्टमेटिक वे से चल रहे हैं। तो अगर मान लो क्वेश्चन नंबर थ्री तुमसे हो गया तो क्वेश्चन नंबर फोर में जंप कर जाओ। उसके बाद मैं फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या करूंगा कि टाइम जंप एक ऑप्शन आता है, वो भी डाल दूंगा। अभी नहीं, कुछ दिनों में क्या होगा, टाइम जंप डाल दूंगा उसमें क्वेश्चन के साथ। जैसे क्वेश्चन वन किस टाइम से स्टार्ट है, क्वेश्चन टू किस टाइम से स्टार्ट है, क्वेश्चन थ्री किस टाइम से स्टार्ट है। अगर तुम्हें सिर्फ क्वेश्चन थ्री देखना है तो सिर्फ क्वेश्चन थ्री पे, क्वेश्चन थ्री के क्रॉस्पॉन्डिंग टाइम जंप पे क्लिक करोगे, सीधे क्वेश्चन थ्री स्टार्ट हो जाएगा। तो वो अभी नहीं, कुछ दिनों के बाद डाल दूंगा। अभी तो तुम्हें क्या करना होगा, आगे फॉरवर्ड करके क्वेश्चन में जाना होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्या, एग्जाम्पल नंबर थ्री, कोई डाउट नहीं है आई होप। अब आ जाओ बच्चों एग्जाम्पल नंबर फोर में। एग्जाम्पल नंबर फोर में क्या है कि हमारे पास NCERT Example फोर, यहां पे क्या लिखा है, for every positive integer n, for every positive integer n, prove that seven to the power n minus three to the power n is divisible by four.
ये NCERT का बच्चों क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो ये जो है ना, अभी तक हमने दो टाइप्स के क्वेश्चन किए थे, एक तो इक्वालिटी वाले जो अभी से जस्ट किया हमने, फिर उससे जो पहले क्वेश्चन किया था इनइक्वालिटी वाले में, और ये जो अब आ गया ना ये थर्ड टाइप का क्वेश्चन आ गया डिविजिबिलिटी। बस यही तीन टाइप के क्वेश्चन है, पहला इक्वालिटी, दूसरा इनइक्वालिटी और तीसरा डिविजिबिलिटी, ठीक है ना। तो अब ये आ गया हमारा थर्ड टाइप का क्वेश्चन। इसको कैसे सॉल्व करेंगे? पहली बात तो मेन जो बेसिक कंसेप्ट है वो तो सेम है सबका, बट थोड़ा सा कैलकुलेशन, बस थोड़ा क्या होगा, थोड़ा थोड़ा कैलकुलेशन डिफरेंट होगा, ठीक है। अब जैसे इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, सबसे पहले क्वेश्चन रीड करते हैं। सबसे पहले बोल रहा है कि for every positive integer n, positive integer किसे बोलते हैं, नेचुरल नंबर को, prove that seven to the power n minus three to the power n is divisible by four. अगर तुम यहाँ पे n का कोई भी पॉजिटिव इंटीजर डालो, कोई भी नेचुरल नंबर डालो n की जगह, तो ये जो पूरा एक्सप्रेशन लिखा है ना seven to the power n minus three to the power n, इस पूरे एक्सप्रेशन से जो n का वैल्यू मिलेगा, सॉरी इस n के, अगर यहाँ पे हमने n का वैल्यू कोई भी नेचुरल नंबर डाला तो ये पूरे एक्सप्रेशन का जो वैल्यू मिलेगा वो हमेशा फोर से डिविजिबल होगा, ठीक है। तो अगर कोई भी नंबर फोर से डिविजिबल होगा तो वो फोर के मल्टीपल में होगा, ये ऑलरेडी हमें पता है, ठीक है ना। अगर मैंने बोला ना कि twenty is divisible by four, तो ट्वेंटी क्या होगा, फोर के मल्टीपल में होगा, फोर इंटू फाइव, ठीक है। तो ट्वेंटी को तुम क्या लिख सकते हो, फोर इंटू फाइव, फाइव को क्या बोल सकते हो, लैम्डा बोल सकते हो। तो इसको मैं ऐसे भी बोल सकता हूं कि अगर कोई भी नंबर फोर से डिविजिबल है तो उस नंबर को तुम फोर लैम्डा के फॉर्म में लिख सकते हो। देखो अभी यूज करेंगे हम। सबसे पहले क्या हमारा फर्स्ट स्टेप क्या है, पीएन लिखना। पीएन क्या बोल रहा है, seven to the power n minus three to the power n is divisible by four. ये हमारा क्या है, डिविजिबल बाई फोर, ये फोर से डिविजिबल है, पहले तो ये लिख लिया। उसके बाद फिर स्टेप वन, स्टेप वन में क्या करते हैं, पी ऑफ वन चेक करते हैं। पी ऑफ वन क्या होगा, एन की जगह वन डालेंगे तो seven to the power one minus three to the power one, इसका वैल्यू क्या होगा, seven minus three, seven minus three क्या होगा, फोर, तो फोर तो फोर से डिविजिबल है, which is divisible by four, which is divisible by four. तो यहां से हमें क्या पता चला कि P of one is true, P of one क्या हमारा ट्रू है। अब आ जाओ फिर वही सेकंड स्टेप, फिर वही let us assume that P N is true for n is equals to k also. इतना लंबा स्टेटमेंट नहीं लिखना चाहते हो, अगर let us assume that ये नहीं लिखना चाहते हो तो लिख लो let P K be true, P K be true. हमने क्या मान लिया, पी के ट्रू है। तो पी के ट्रू है इसका मतलब पी ऑफ के क्या हमारा, पी ऑफ के क्या होगा, एन की जगह के डाल दो, तो seven to the power k minus three to the power k is divisible by four. ठीक है, तो अब seven to the power k minus three to the power k, ये पूरा एक्सप्रेशन फोर से डिविजिबल है। अभी मैंने यहां पे क्या बोला कि ट्वेंटी जो है फोर से डिविजिबल है, तो ट्वेंटी को तुम लिख सकते हो फोर इंटू फाइव। अब इस फाइव को अगर तुम लैम्डा बोल दो तो इसको नहीं लिख सकते हो फोर लैम्डा, सॉरी लैम्डा ऐसे लिखते, where lambda belongs to natural number लिख सकते हो ना। तो अगर मैंने कोई भी एक्सप्रेशन बोला, अगर मैंने बोला ट्वेंटी फोर से डिविजिबल है तो तुम ट्वेंटी को किस फॉर्म में लिख सकते हो, सॉरी ट्वेंटी फोर से डिविजिबल है तो तुम ट्वेंटी को किस फॉर्म में लिख सकते हो, फोर इंटू लैम्डा ऐसे लिख सकते हो, where lambda is a natural number. अगर ट्वेंटी फोर से डिविजिबल है तो ट्वेंटी फोर के टेबल में आएगा, तो टेबल में आएगा तो four something four into some natural number, तभी तो उसके टेबल में आएगा। जैसे मैंने बोला ना कि ट्वेंटी फोर फोर के टेबल में है तो फोर इंटू सिक्स, तो सिक्स क्या हमारा नेचुरल नंबर है, तभी तो हम बोलते हैं फोर सिक्स ट्वेंटी फोर। तो अगर मैंने बोला कि ये पूरा एक्सप्रेशन अगर फोर से डिविजिबल है तो ये एक्सप्रेशन का फॉर्म क्या होगा, इस एक्सप्रेशन का फॉर्म होगा फोर लैम्डा। इसको समझना है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, seven to the power k minus three to the power k. अगर ये फोर से डिविजिबल है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, फोर इंटू लैम्डा, वेयर यहां पे हम क्या बोल सकते हैं, lambda belongs to natural number था ना यहाँ पे, lambda belongs to natural number. ठीक है, तो इसको फिर हम लोग क्या बोलेंगे, इंडक्शन एजम्पशन। क्या बोलेंगे इसे, इंडक्शन एजम्पशन। और इसी इंडक्शन एजम्पशन को क्या बोलते हैं, फर्स्ट इक्वेशन। ठीक है, यहां तक हो गया। अब आ जाते हैं बच्चों स्टेप थ्री में। फिर हमें क्या प्रूफ करना होगा, हमें यह प्रूफ करना होगा कि P K plus one is true whenever P K is true. इसको लिख लो, we have to prove that P K plus one is true whenever P K is true. अब पी के प्लस वन, जैसे तुम ना इस क्वेश्चन को देखो ध्यान से, डिविजिबिलिटी वाले में क्या है इसको देखो ध्यान से। जैसे मैंने क्या बोला कि हमें क्या प्रूफ करना है, पी के प्लस वन को प्रूफ करना है हमें कि पी के प्लस वन ट्रू है। कब, जब पी के ट्रू है। अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उन सारे क्वेश्चंस में हमने क्या किया है, हमने यही तो काम किया है, हमने यही किया है ना कि पी के प्लस वन को प्रूफ किया है, किसके हेल्प से, पी के के हेल्प से। यहां भी वही काम करेंगे, चाहे वो क्वेश्चन इक्वलिटी वाला हो, चाहे वो क्वेश्चन इनइक्वलिटी वाला हो, चाहे वो क्वेश्चन डिविजिबिलिटी वाला हो। तो अब मैं सोच रहा हूं, मैं ऐसे सोचूंगा कि मुझे प्रूफ क्या करना है। रफ में मैं ऐसे सोच रहा हूं कि क्या मुझे प्रूफ करना है। मुझे दिखाना है कि पी के प्लस वन ट्रू है। मुझे क्या प्रूफ करना है? मुझे दिखाना है कि P K plus one is true. इसे मुझे दिखाना है कि ये ट्रू है। कब? Whenever P K is true, whenever P K is true. जब पी के ट्रू होगा तो पी के प्लस वन भी ट्रू होगा। अब पी के प्लस वन क्या है? Seven to the power K, P K में जहां जहां के है ना वहां वहां के प्लस वन डाल दो। यहाँ पे पी के में है ना seven to the power K minus three to the power K, तो यहाँ पे के प्लस वन डाल दो। Seven to the power K plus one minus three to the power K plus one is divisible by by four. यही है ना पी के प्लस वन, समझ रहे हो ना बात को? यही है ना पी के प्लस वन। इसको हमें क्या करना है? इसको हमें प्रूफ करना है। टू प्रूफ, किसके हेल्प से प्रूफ करना है? पीके के हेल्प से, इसके हेल्प से। देखो बच्चों, इसके हेल्प से, ये जो हमारा है ना, इसके हेल्प से, ये जो इंडक्शन एजम्पशन है ना, ये जो हमने फर्स्ट इक्वेशन लिया है, इस फर्स्ट इक्वेशन के हेल्प से, इस इक्वेशन के हेल्प से हमें क्या करना है? हमें यह दिखाना है कि seven to the power K plus one minus three to the power K plus one four से डिविजिबल है। तो अगर seven to the power K plus one minus three to the power K plus one four से डिविजिबल है, तो इसको हमें क्या करना है? फोर इंटू सम इंटीजर या four into some natural number के फॉर्म का दिखाना होगा। तो इसका क्या मतलब है कि हमें एग्जैक्टली प्रूफ क्या करना है? हमें एग्जैक्टली प्रूफ ये करना है कि इसको हमें, इस पूरे वैल्यू को हमें किसके इक्वल दिखाना होगा? Four into some natural number. Lambda बोल चुके हैं तो लैम्डा की जगह हमने म्यू मान लिया। ये हमें प्रूफ करना है। ये हमें, अगर हमने इसको प्रूफ कर दिया, किसके हेल्प से प्रूफ करना है? पीके के हेल्प से। अगर पीके के हेल्प से अगर मैंने ये प्रूफ कर दिया तो hence by the principle of mathematical induction P N is true for all natural number. आ रही है मेरी बात समझ में? तो अब स्टार्ट हो करते हैं। अब हमने लिखा P K plus one, P K plus one क्या हमारे पास? P K plus one, P K plus one, P K plus one क्या है? Seven to the power K plus one minus three to the power K plus one. ठीक है, इसको मैं क्या लिख सकता हूं? Seven to the power K into seven minus three to the power K into three. ठीक है, ऐसे लिख सकता हूं, कोई प्रॉब्लम है? ठीक है, अब तुम यहां से देखो कि इस सेवन को मैंने ऐसे छोड़ दिया। ठीक है, अब यहां से ये जो सेवन टू the power के है, यहां से ये जो सेवन टू the power के, हमें तो यूज तो करना ही है ना फर्स्ट इक्वेशन को। ठीक है, पी के प्लस वन में तो हम फर्स्ट इक्वेशन यूज करते हैं ना, तो यहां पे जो लिखा है ना सेवन टू the power के, इसको हमने लेफ्ट हैंड साइड में रखा और ये minus three to the power K को राइट हैंड साइड में ले गए, तो सेवन टू the power के का वैल्यू क्या आ गया? Three to the power K plus four lambda.
आ रही है बात समझ में? Seven to the power k को हमने लेफ्ट हैंड साइड में रखा, minus three to the power k को राइट हैंड साइड में ले गए, तो हमें क्या मिल गया, three to the power k plus four lambda. बस इसकी जगह seven to the power k की जगह ये वैल्यू पुट किया हमने। अब बाकी क्या लिखा है, minus three to the power k into three, ऐसे लिख दिया, ठीक है। अब इसको फिर कैलकुलेट करेंगे, तो कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हमारे पास, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो seven into three to the power k, ठीक है, minus seven into three to the power k plus ये क्या होगा, सेवन फोर ज़ा twenty eight lambda minus three into three to the power k. अब अगर तुम three to the power k को एक्स देखो, अगर अज्यूम कर लो three to the power k को एक्स, तो ये क्या लिखा है, seven x minus three x. तो seven x minus three x क्या होता है, फोर एक्स होता है। तो एक्स की जगह हमने क्या बोला, थ्री टू the power के, तो फोर एक्स, एक्स की क्या होगा, three to the power k plus twenty eight lambda, ऐसे लिख लिया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, इससे फोर कॉमन दिख रहा है तो फोर कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे हमारे पास क्या बचा, थ्री टू the power k बचा। यहां से फोर कॉमन लिया तो यहां पे क्या बचा, प्लस सेवन लैम्डा बचा। अब तुम देखते चलो, बातों को ना ध्यान से सुनो। यहां पे हमें पी के प्लस वन क्या मिला, पी के प्लस वन, इसी को तो हम सॉल्व कर रहे थे। ये किसके इक्वल मिला, four three to the power k plus seven lambda plus seven lambda plus seven lambda. अब बच्चों ये बताओ कि के है क्या, के तो नेचुरल नंबर है, लैम्डा क्या है, लैम्डा भी नेचुरल नंबर है, के भी हमारा नेचुरल नंबर है, लैम्डा भी हमारा नेचुरल नंबर है। तो तुम बताओ थ्री पर पावर अगर तुम कोई भी नेचुरल नंबर रखोगे तो उसका वैल्यू क्या होगा, नेचुरल नंबर। अगर तुम सेवन को किसी नेचुरल नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो वो भी नेचुरल नंबर होगा, और दो नेचुरल नंबर को ऐड करोगे तो उसका सम भी नेचुरल नंबर होगा। इसका मतलब ये नेचुरल नंबर है, ये नेचुरल नंबर है, तो दोनों का सम भी नेचुरल नंबर है। तो ये जो पूरा ब्रैकेट में लिखा हुआ है ना, ये एक नेचुरल नंबर लिखा है। For some k and lambda where k is a natural number and lambda is a natural number. तो इसको मैंने क्या बोल दिया, फोर म्यू, वेयर म्यू को मैंने क्या बोला, म्यू किसके इक्वल हो गया, three to the power k plus seven lambda k, and mu belongs to natural number. तो फाइनली हमने पी के प्लस वन जो हमारा क्या था, seven to the power k plus one minus three to the power k plus one, इसको किस फॉर्मेट में लिख दिया, फोर म्यू के फॉर्मेट में लिख दिया, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो एक्सप्रेशन गिवन है ना, ये तो पी के प्लस वन है ना, ये फोर इंटू म्यू के फॉर्मेट में आ गया। इसका मतलब क्या हो गया, P K plus one is divisible by four. और हमने यूज किया, देखो बार बार मैं बता रहा हूं, पी के को यूज करना है। देखो यहाँ पे इसका वैल्यू जो डाला है ना, सेवन टू द पावर के का वैल्यू यहीं से डाला है पी के से, तो यूज भी किया हमने पी के को। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे हम ये बोलेंगे this implies that P of k plus one is true. P of k plus one क्या है हमारा, ट्रू है, ठीक है। दस पी के इज ट्रू, अगर पी के ट्रू हुआ तो ये क्या इंप्लाई कर रहा है, ये इंप्लाई कर रहा है कि पी के प्लस वन भी ट्रू है। Hence by PMI, Principle of Mathematical Induction, Pn is true for all n belongs to natural number. Pn हमारा क्या हो गया, सारे नेचुरल नंबर्स के लिए ट्रू हो गया। तो बच्चों ये हो गया हमारा एग्जाम्पल नंबर फोर। टोटल कितने एग्जाम्पल्स हैं NCERT में, टोटल एट एग्जाम्पल्स हैं। तो एग्जाम्पल नंबर फोर हो गया। अब बच्चों आ जाओ एग्जाम्पल नंबर फाइव पे, ठीक है, इसको नेक्स्ट video में करते हैं। अगर तुम लोगों को समझ में आ रहा है क्या मैं पढ़ा रहा हूं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें चैनल। अगर तुम्हें लग रहा है वाकई समझ में आ रही है चीज़ें तो लाइक एंड सब्सक्राइब।